दोस्तों नमस्ते, Vindhya Stocks में आपका स्वागत है। यह एक नॉलेजेबल वीडियो है। निवेश करने से पहले Disclaimer अवश्य देख लें और अपने financial advisor से सलाह अवश्य लें। आज हम बात कर रहे हैं Dixon Technology के बारे में। यह एक electronic manufacturing service provider company है जो डिफरेंट ब्रांड्स के लिए प्रोडक्ट बनाती है। इसके प्रोडक्ट्स किसी न किसी ब्रांड के नाम से भारतवर्ष के अधिकांश घरों में उपयोग किया जाता है और भविष्य में भी इनोवेटिव एंड इम्प्रूव्ड टेक्नोलॉजी के साथ इस्तेमाल इस्तेमाल किए जाते रहेंगे। डिक्सन टेक के बारे में बहुत रिसर्च करके इंफॉर्मेशन कलेक्ट किए हैं जो आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं। कंपनी के डिफरेंट प्रोडक्ट्स हैं consumer electronics, lighting solutions, home appliances, reverse logistics, mobile phones, security systems. Company ने दो हज़ार बीस में दो नए फील्ड्स में एंट्री ली है। पहला है मेडिकल इलेक्ट्रॉनिक्स, जिसमें कंपनी डायग्नोस्टिक टेस्टिंग मशीन में आती है, और दूसरा है सेटअप बॉक्स। कंपनी दो ऑपरेटिंग मॉडल्स में काम करती है। पहला है ओरिजिनल इक्विपमेंट मैन्युफैक्चरर और दूसरा है original design manufacturer. O E M में कंपनी को एक फिक्स्ड कन्वर्सन कॉस्ट मिलता है जो बहुत कम होता है, और दूसरा मॉडल ओ डी एम, जिसमें कंपनी की लायबिलिटी डिजाइन से लेकर के वारंटी तक होती है। इसमें कंपनी को ज़्यादा मार्जिन मिलता है, इसलिए कंपनी अपने मॉडल को ओ ई एम से ओ डी एम की तरफ में शिफ्ट करने जा रही है। यह आप कंपनी के प्रोडक्ट्स का डिटेल्स देख सकते हैं। यह आप कंपनी के प्रोडक्ट्स के डिटेल्स एवं उसके क्लाइंट का डिटेल्स देख सकते हैं।
यहाँ आप कंपनी के डिफरेंट प्रोडक्ट्स के बिजनेस रिव्यू देख सकते हैं एवं उनका कंपनी के रेवेन्यू में कितना परसेंट का शेयर है ये आप देख सकते हैं। यहाँ आप कंपनी का कंपनी के प्रोडक्ट्स का प्रोग्रेस देख सकते हैं। यहाँ हम बात करेंगे factors driving the growth in sales of electronic items, जिसमें है affordable pricing, easy financing and zero down payment, rapid growth and reach of e commerce, increasing disposable income, shortening replacement cycle, low penetration level, exchange program, increasing product awareness and usage in rural areas. यहाँ हम बात करेंगे कंपनी के चेयरमैन के कुछ मैसेज के बारे में। कंपनी कैपेसिटी एक्सपेंशन पर बहुत ध्यान दे रही है, बहुत इन्वेस्ट कर रही है। कंपनी are and D पर भी बहुत खर्च कर रही है ताकि कस्टमर्स को अपडेटेड प्रोडक्ट मिल सकें और और उनको उनके एक्सपेक्टेशन से आगे जाकर डिलाइट किया जा सके। कंपनी क्वालिटी इम्प्रूवमेंट पर भी बहुत ध्यान दे रही है। इसके लिए कंपनी ने सिक्स सिग्मा प्रोजेक्ट्स अडॉप्ट की है। यह एक क्वालिटी टूल है। इसका इसका मकसद है to achieve zero defects and to reduce the process rejection of goods as well as return of goods. Company अपने ऑपरेटिंग मॉडल्स को ओ ई एम से ओ डी एम की तरफ में शिफ्ट करने जा रही है। कंपनी के चेयरमैन के अनुसार मोबाइल फोन और इंटरनेट का पहुंच urban, semi urban, rural area तक होने के कारण इसके प्रोडक्ट्स के लिए इन क्षेत्रों का इन क्षेत्रों में अवसर का द्वार खुल गया है। यानी कि एक तरह से बोल सकते हैं आप कि कंपनी डिक्सन के लिए स्वर्ग का द्वार खुल गया है। आगे हम कुछ कंपनी के डेटा के बारे में बात करेंगे। यहाँ हम देख रहे हैं कंपनी ने हाल के दिनों में अपने इन्वेस्टर्स को मल्टीफोल्ड रिटर्न दिया है। कंपनी अपनी रिड्यूस अपनी डेट रिड्यूस कर दी है। कंपनी के क्वार्टरली सेल्स में कुछ क्वार्टर को छोड़ करके लगातार इजाफा होते रहा है। कंपनी के सालाना सेल्स में भी लगातार इंक्रीमेंट हुआ है। कंपनी का R O C return on capital employed दो हज़ार सोलह से लगातार बीस परसेंट प्लस का रिटर्न दिया है, जो एक बहुत ही अच्छी बात है। कंपनी का compounded sales growth, compounded profit growth, return on equity ये थ्री इयर्स में, फाइव इयर्स में कमाल की रही है। कंपनी का स्टॉक प्राइस सी ए जी आर जो हम आप इन्वेस्टर के लिए जो कंपनी में निवेश करते हैं उसके लिए एक खास है। इस कंपनी ने अपने इन्वेस्टर्स को थ्री इयर्स में सेवेंटी परसेंट का रिटर्न दिया है और एक साल में थ्री सेवेंटी सेवन परसेंट का रिटर्न दिया है, जो कि बहुत ही कमाल की है। कंपनी ने अपने रिजर्व को भी बढ़ाया है। कंपनी का नेट कैश फ्लो भी बढ़ा है। यहाँ हम देख रहे हैं कि कंपनी में एफ I I लगातार अपनी हिस्सेदारी बढ़ा रहे हैं। इसका मतलब ये हुआ कि कंपनी का भविष्य बहुत ही अच्छा है, कंपनी का बिजनेस बहुत बढ़िया है और कंपनी ग्रोथ करने वाली है। भारत सरकार ने विभिन्न सेक्टर्स के लिए P L I scheme, production linked scheme लाई है, जिसमें Consumer Electronics भी शामिल है। पी एल आई का मकसद है डोमेस्टिक मैन्युफैक्चरिंग को बढ़ावा देना भारतवर्ष को मैन्युफैक्चरिंग हब बनाना और इसके प्रोडक्ट्स को एक्सपोर्ट ओरिएंटेड बनाना है। पी एल आई स्कीम का मकसद भारत सरकार के अभियान मेक इन इंडिया और आत्मनिर्भर भारत को भी मजबूती प्रदान करना है। दोस्तों, डिक्सन कंपनी की मार्केट प्राइस में हाल के दिनों में एक हेल्दी करेक्शन आया है, जो छोटे एवं नए निवेशकों के एंट्री लेने के लिए एक बेहतरीन मौका है। यदि यह वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब करें तथा अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। सब्सक्राइब के बगल में बेल आइकन को दबाएं और ऑल पर क्लिक करें ताकि आपको हमारे सभी नोटिफिकेशंस समय पर मिलते रहें। दोस्तों, अभी कोरोना महामारी का समय है। मास्क अवश्य पहनें, सोशल डिस्टेंसिंग बनाए रखें और हाथों को बार बार साबुन से कम से कम बीस सेकंड तक धोएं तथा अपने और अपनों का ध्यान रखें। धन्यवाद।